हाई एब्रीवन वेल्कम बैक टुमाइट सैनल आई होप गाईस आप सभी लोग अच्छे होंगे स्वस्त होंगे मस्त होंगे आज हम आपके साथ सेर करने जा रहा है इस्टेंडिंग बॉकाउट एट होम जो आपकी बैली फैट ओपर फुल बॉड़ी की फैट को कम करने के ल जिससे हमारा पूरे बॉड़ी का वेट लॉस होता है साथ ही साथ हमारी बॉड़ी हीट करने में भी यह बेस्ट एक्सरसाइज है वैली फैट के लिए भी बहुत ही अच्छी एक्सरसाइज है आप अँड श्यकंड है टॉप बॉड़म पँच स्कॉट इस एक्सरसाइज से आपकी ओवरॉल फुल बॉड़ी की फैट को कम करता ही करता है साथ में आपकी जो शिटिंग है अगर उसमें प्रोब्लम होती है आपको बैटने में प्रॉब्लम होती है आपकी कमर में पेन होता है और बोडी की जो मतलब बैठने के टाइम या उट्टे टाइम हमें पेन होता है हमारी बोडी एकदम अकड़ सी जाती है उसको कम करने के लिए उससे रिलीफ मिलने के लिए बहुत ही अच्छी एक्सरसाइज है हावर्स स्टैंड स्कौट और स्टैंड स्कौट में आपको सिंपली अपने दोनों पैरों को अच्छा से एक थोड़ी से दूरी बनानी है और उसके बाद आपने हाथों को अपने चेस्ट पे रखना है दोनों हाथों को और जिस तरह से देख रहे हैं इस तरह का स्कॉर्ट आपको लगाना है गाइस अगर आप चैनल पे नए आए हैं तो प्लीज लाइक, सेर, सस्क्राइब कर दीजिएगा वीडियो पसंद आती है तो कमेंट में हाई हलो चो भी आपको लिखना हो लिख दीजिएगा और नेस्ट है डग साइड पंच जिस तरह से आप देख रहे हैं इसमें आपको अपने लेफ्ट और राइट अदर साइड के हैंड अदर साइड कर लेके और को करना है जान सबही ुकाउट स्टैंडिंघ है और यह आपकी बॉडि को हीट करने में आपके पूरी बॉडि के फैल को कम करने की और आपके जितनी भी चर्भी है आपके बॉडि में उसको कम hem करने के लिए बहुत ही अच्छी हों बहुत ही वह एक हय थिसों सबही कर दिजिएगा बहुत जादा फैट हैं वह कम नहीं हो रहे हैं उसके लिए लंगेस ट्विस्ट बहुत ही बेस्ट एक्सरसाइज होती है मेरी कमर के जो फैर्स होते हैं उनको कम करने के लिए मैं इस एक्सरसाइज को बहुत टाइम चे कम कर अकाम करता है मेरी बोडी पर बहुत अच्छा इसका रेजल्ट मिलता है कि यह मेरी ओल टाइम फेवरिट एक्सरसाइज रही है यह थोड़ी सी डिपकल होती है थोड़ी सी हार्ड होती है बट आपके कमर के साइट फैट को कम करने के लिए बेस्ट एक्सरसाइज होती है नेश्ट है हमारा इसकी रणर यह भी हमारे पूरी बॉड़ी के फैट को कम करने के लिए पूरी बॉड़ी के चर्वी को कम करने के लिए बहुत ही अच्छी एक्सरसाइज है सभी एक्सरसाइज को हमें बन मिनार तक करना है बीच में फाइब टू टैन सेकंड आप रेस्ट ले सकते हैं अच्छी एक्सरसाइज है इस्टेंडिंग एंग डबल नीडू पंच इसमें आपके सेम साइट के पैर और हाथों को अच्छी एक्टिव करना है कि करके और अपने हाथों से पंच करना है और अपनी पॉड़ी को साइड मूब करना है और अपने ली को हम उपर की तरफ लेकिज आएंगे फ्रंट में कि अपने बच्छी के अपने दोने हाथों को अपने शोल्डर के आपके अपने आपके इसको पॉड़ी करना है और नहीं करना है एंड अपने बॉड़ी को लेफ्ट एंड राइट साइड तुल करते हुए स्कॉर्ट करना है एंड नेस्ट है मारा बॉड़ी फ्रेंट स्लैम इसमें आपको स्टेंडिंग पोजेशन में खड़े हो जाना है दोनों पैरों के बीच एक कैप रखना है दोनों हाथों के कि थे फिंगर को क्रोश कर लेना है और अपनी बॉड़ी को फ्रेंट में मुव कराना है चाहँ को इस तरह से आप देख रहे हैं इससे हमारी पूरी की पे को कम करने में बहुत ही अच्छा होड़्व करेगा सत ही-सात मसे मारा स्वेली फैट को बहुत ही जल्द चल्द कम कर करने में हेल्फ करता है नेस्ट वर्काउट है सेलीब्रेशन नीड राइब जिस तरह से हम सेलीब्रेशन करते हैं किसी चीज़ को तो हमारी जो पोजीशन होती है वह बहुत ही हैपी पॉझीज है पॉझी पोजीशन होती है ने अमारे बोडि को सेह से तो हम इस और अच्छा होता है तो इस पॉझीशन से यह पोजीशन शीच सेब्स घ्राइब मोढ़गोन माद धुमार को साहना के छीज़ा उथी था क्यान का पॉझे़शन अधंक हॉझे प Eagle का मैं मानि इस साफ पाइंट भी अचीब कर सकते हैं नेस्ट है हमारा स्कॉर्ट कि यह हमारा बेसिक स्कॉर्ट होने वाला है कि इस एक्सरसाइज को भी हम वन मिनट तक रखेंगे अगर आप यहां तक वीडियो देख ले हैं तो प्लीज गाइस लाइक से सब्सक्राइब कर दीजिएगा कमेंट में जरूर बताइएगा वीडियो कैसा लगता है उमीद करते हूं वीडियो पसंद आता होगा थैंक्यू बबाए टेक केर